क्वेश्चन है, डीजल की कीमत में सोलह परसेंट की सोलह परसेंट की वृद्धि हुई। एक व्यक्ति डीजल पर अपने खर्च को केवल दस परसेंट बढ़ाना चाहता है। किस प्रतिशत तक एक किस प्रतिशत तक उसे अपनी खपत में कर, कमी करनी चाहिए? ठीक है, चलिए क्वेश्चन को करते हैं, कैसे करेंगे। मैंने आपको हमेशा एक बताया है कि एक्सपेंडिचर इक्वल्स टू क्या होता है। एक्सपेंडिचर इक्वल्स टू होता है ये आपका प्राइस इंटू कंजप्शन, यानी कि प्राइस वस्तु का और कितना उसका खपत आप कर रहे हैं, वही होता है कि आपका एक्सपेंडिचर होता है। अगर मैं यहाँ से कंजम्पशन निकालूं तो ये क्या हो जाएगा आपका एक्सपेंडिचर अपॉन में प्राइस हो जाएगा। इतना चीज़ आपको समझ में आ रहा है ना, इतना चीज़ आपको समझ में आ रहा होगा। अब देखिए जो डीजल का प्राइस है सोलह परसेंट क्या हो रहा है, इंक्रीज कर रहा है। सोलह परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू होती है चार बटे में पच्चीस, यानी कि पहले जो प्राइस था डीजल का पच्चीस था, लेकिन बढ़कर कितना हो गया आपका उनतीस हो गया। ये क्या था आपका प्राइस, डीजल का क्या हुआ, प्राइस बढ़ गया। अब यहाँ से देखिए एक व्यक्ति जो है डीजल पर अपने खर्च को केवल दस परसेंट ही बढ़ाना चाहता है, यानी कि पहले जो उसका एक्सपेंडिचर था दस था, लेकिन अब बढ़कर कितना हो गया ग्यारह। ये क्या आपका एक्सपेंडिचर हो गया। तो क्या हम यहाँ से कंजप्शन नहीं निकाल सकते हैं? बिल्कुल कंजम्पशन निकाल सकते हैं। कैसे करेंगे, क्योंकि हमने अभी आपको बताया कि कंजम्पशन इक्वल्स टू क्या होता है, एक्सपेंडिचर अपॉन में प्राइस। एक्सपेंडिचर पहले कितना था, दस था, तो कंजम्पशन यहाँ से निकालेंगे क्या हो जाएगा दस बटे में दो सौ, दस बटे में पच्चीस रेशियो। अब यहाँ से देखो पहले कंजम्पशन कितना था, ग्यारह था, बढ़कर कंजम्पशन कितना हुआ, सॉरी बढ़कर एक्सपेंडिचर कितना हुआ ग्यारह हुआ, प्राइस कितना है उनतीस है, तो कंजम्पशन यहाँ से निकल कर आ जाएगा ग्यारह बटे में उनतीस। अब तिरछा तिरछी मल्टीप्लाई कर दो तो हो जाएगा कितना आपका दो सौ नब्बे, और ये कितना हो जाएगा आपका ग्यारह पच्चीस पचपन, ग्यारह दूनी बाईस, पाँच सत्ताईस, दो सौ पचहत्तर। यानी कि जो कंजम्पशन था पहले दो सौ नब्बे था, लेकिन घटकर कितना हो गया दो सौ पचहत्तर। कितना घटा है, पंद्रह घटा है। पंद्रह बटे में कितना हो जाएगा आपका दो सौ नब्बे इंटू हंड्रेड। जीरो से जीरो कैंसिल आउट, ये हो जाएगा एक सौ पचास बटे में उनतीस। हमें अप्रोक्स वैल्यू पूछी है, देखो अप्रोक्स क्या है, अगर हम यहाँ से तीन से तो उनतीस कितना होता है, नौ तीन सत्ताईस, तीन दूनी छः, दो एक सतासी होगा, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। चार भी इसके लगभग में नहीं आएगा। पाँच को देख लेते हैं, नौ पचास पैंतालीस, पाँच दूनी दस, चार चौदह, यानी कि एक सौ पैंतालीस, जो कि एक सौ पचास के लगभग में है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा पाँच पॉइंट दो परसेंट। पाँच पॉइंट दो परसेंट जो है उसके खपत में कमी करनी पड़ेगी, ऑप्शन नंबर बी।